Inclusion. World day to combat desertification and drought 17 June को मनाया गया। इस बार इसका थीम था restoration land recovery, we build back better with healthy land. International autistic pride day 18 June को मनाया गया। नेशनल रीडिंग डे 19 जून को मनाया गया। वर्ल्ड म्यूजिक डे 21 जून को मनाया गया और वर्ल्ड सिकल सेल डे 19 जून को मनाया गया। अब हम देखते हैं इंपॉर्टेंट लोग जिनकी डेथ हो गई, सिर्फ तीन हैं। जर्मनी के आर्किटेक्ट वास्तुकार गॉटफ्राइड बोहम की डेथ हो गई। इन्हें प्रिट्जगर आर्किटेक्चर प्राइज भी मिला था, जो प्रिट्जगर अवार्ड होता है वास्तुकारिता के लिए दिया जाता है। मुफ्ती फैजुल वहीद, ये रिनाउंड इस्लामिक स्कॉलर थे, इन्होंने कुरान को गोजरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया था, इनकी डेथ हो गई। और डीपीआईआईटी में जो सेक्रेटरी थे, department of industry and internal trade में, गुरु प्रसाद मोहपात्रा, उनकी डेथ भी हो गई। अब हम शुरू करते हैं multiple choice questions, MCQs, let's start. कौन सा इंडिया का राज्य है, स्टेट है, जिसने युवा शक्ति corona मुक्ति अभियान शुरू करा है? युवा शक्ति corona मुक्ति ये मध्य प्रदेश की सरकार ने शुरू करा है। इसमें जो कॉलेज टीचर हैं और लगभग 16 लाख स्टूडेंट, उनको corona इन्फेक्शन के बारे में समझाया जाएगा, सिखाया जाएगा, उन्हें यह भी बताया जाएगा कि अगर corona हो जाए तो किस तरह का व्यवहार आपको करना है। तो आंसर है मध्य प्रदेश। राज पर्व, जिसे मिथुन संक्रांति भी बोलते हैं, ये तीन दिन तक चलने वाला त्यौहार है, नारित्व का सम्मान करने वाला यानी वुमेनहुड को ऑनर करने वाला। ये कहाँ पे मनाया गया? इसमें भूदेवी की पूजा होती है जो भगवान जगन्नाथ की पत्नी है। तो ये त्यौहार जो है ये ओडिशा का त्यौहार है। तो आंसर है ओडिशा। ओडिशा में और भी त्यौहार मनाए जाते हैं जैसे डोला पूर्णिमा, जगन्नाथ यात्रा, नुआखई वगैरह। कौन सी स्पेस एजेंसी है जो दुनिया की दुनिया की पहली लकड़ी से बनी हुई सैटेलाइट, फर्स्ट वुडन सैटेलाइट, जिसका नाम है वीजा वुड सैट, उसको अंतरिक्ष में भेजेगी? तो याद रखिए ये भेजेगी ईएसए यानी यूरोपियन स्पेस एजेंसी। और यूरोपियन स्पेस एजेंसी इस सैटेलाइट को लॉन्च करेगी न्यूजीलैंड से। न्यूजीलैंड से। इस सैटेलाइट का आकार है 10 into ten into ten centimetre, यानी 10 centimetre by 10 centimetre by 10 centimetre nano satellite है ये। तो वीजा वुड सैट इसका नाम है। और यूरोपियन स्पेस एजेंसी शुक्र ग्रह पे अपना मिशन करेगी एनविजन और बृहस्पति ग्रह पे मिशन करेगी जूस। उत्तर अटलांटिक संधि संगठन, जिसे नेटो बोलते हैं हम, यानी North Atlantic Treaty Organisation NATO, NATO का सालाना शिखर सम्मेलन कहां पे हुआ? तो ये हुआ नेटो के हेडक्वार्टर ब्रसेल में। ये इकतीसवां शिखर सम्मेलन था, ब्रसेल में हुआ, बेल्जियम की राजधानी। और ब्रसेल में वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूसीओ का हेडक्वार्टर भी है। वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स में भारत का रैंक क्या रहा? वर्ल्ड गिविंग इंडेक्स ये बताता है कि corona के समय में सबसे ज्यादा उदार कौन सा देश रहा दूसरे देशों की मदद करने में, दूसरे कंट्रीज की हेल्प करने में कौन आगे रहा। तो इंडिया की जो रैंक थी इसमें वो थी चौदहवीं, नंबर फोर्टीन पे हम रहे। नंबर वन कंट्री इसमें रहा इंडोनेशिया और केन्या दूसरे नंबर पर रहा।
आईआईटी रुड़की के एक प्रोफेसर हैं जिन्होंने एक ऐसा हेलमेट तैयार करा है जो बम अगर विस्फोट भी हो जाए तो भी वो उसको झेल लेगा, यानी ब्लास्ट रेजिस्टेंट हेलमेट, ठीक है ना, विस्फोटक प्रतिरोधक क्षमता है इसमें, यानी बम विस्फोट भी हो जाए तो हेलमेट फटेगा नहीं, बनाया है। इसके लिए इन्हें पुरस्कार मिला है NSG counter IED and counter terrorism award. क्या नाम है इन प्रोफेसर का? शैलेश गणपुले। इनका नाम है, याद रखिए, शैलेश गणपुले। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी उल्टा करके भी पूछ सकते हैं, ये प्रोफेसर कौन से आईआईटी में पढ़ाते हैं, तो आंसर है आईआईटी रुड़की जो उत्तराखंड में है। अभी भारत सरकार के नए दिशा निर्देश आए हैं, नई गाइडलाइंस आई हैं, इनके मुताबिक जो लोग सोने चांदी का व्यापार करते हैं वो अब 14 कैरेट, 18 कैरेट और कितने कैरेट का सोना अब से बेच सकते हैं। तो याद रखिए 15 जून 2021 से, 15 जून 2021 से सिर्फ 14 कैरेट, 18 कैरेट और 22 कैरेट का जो गोल्ड है वो बेचा जा सकता है और नहीं। अभी अभी एक 15 मीटर लंबा पेड़ पायरोस्ट्रिया लालजी, ये कौन से भारत के राज्य या यूनियन टेरिटरी में खोजा गया है? तो याद रखिए ये अंडमान निकोबार में खोजा गया है। अंडमान निकोबार में खोजा गया है ये पौधा, और ये भारत और फिलीपींस के वैज्ञानिकों ने मिलकर, दोनों ने मिलकर इसे खोजा है। ये कॉफी का एक परिवार का पौधा है, कॉफी है एक तरह का ये, और इस पौधे को घोर रूप से विलुप्त प्राय यानी क्रिटिकली एंडेंजर्ड डिक्लेयर किया गया है। भारत का कौन सा राज्य है जो फ्लिपकार्ट कंपनी के साथ मिलकर मेडिसिन फ्रॉम द स्काई यानी ड्रोन की मदद से दूर दराज के क्षेत्रों में, रिमोट एरियाज में ड्रोन की मदद से दवाइयां भेजेगा? तो ये परमिशन मिली है तेलंगाना सरकार को। तो आंसर है इसका तेलंगाना। तो तेलंगाना में एक दलित एम्पावरमेंट स्कीम भी स्टार्ट हुई है, दलित अधिकारिता योजना, जिसमें 10 लाख रुपए मिलेंगे दलित परिवारों को, जिससे वो अपना बिजनेस शुरू कर सकें। और तेलंगाना में रायतु बंधु और रायतु वैदिका योजना भी चल रही है। कौन से संगठन के नेता हैं या लीडर हैं जिन्होंने चीन की बेल्ट और रोड इनिशिएटिव को काउंटर करने के लिए, उसका विरोध करने के लिए बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड परियोजना शुरू करी है? तो ये करी जी सेवन कंट्री ने। जी सेवन के जो नेता हैं, और जी सेवन समिट कहां पे हुआ था इस साल? ये हुआ था इंग्लैंड के एक जगह पे जिसको कॉर्नवाल बोलते हैं, C O R N W A L L, Cornwall. IIT Kanpur के एक प्रोफेसर हैं जिन्हें विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ में वायु प्रदूषण को रोकने के लिए जो सलाहकार समूह है, टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप, उसका मेंबर बनाया गया। इनका नाम क्या है? इनका नाम है मुकेश शर्मा, प्रोफेसर मुकेश शर्मा। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अभी अभी दो उत्कृष्टता केंद्र यानी सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जो है ब्रो के, सीमा सड़क संगठन यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, उनका उद्घाटन किया। तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है कॉर्बेट और कोअर्सा। आप यहाँ पे स्क्रीन पे इनकी फुल फॉर्म देख सकते हैं। कोअर्सा रोड सेफ्टी के लिए है और कॉर्बेट जो है वो रोड, ब्रिजेस, एयरफील्ड और टनल के लिए है। और जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है ब्रो, इसके चेयरमैन कौन है इस वक्त? इसके महानिदेशक हैं इस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी, और ये रक्षा मंत्रालय के अधीन काम करता है।
ICC men's player of the month, यानी पूरी दुनिया में बेस्ट खिलाड़ी कौन रहा मई के महीने के लिए, पुरुषों में और महिलाओं में दोनों में? तो बेस्ट क्रिकेट खिलाड़ी दुनिया का रहा मुशफिकुर रहीम। मुशफिकुर रहीम जो है ये बांग्लादेश का खिलाड़ी है और महिलाओं में आप देख सकते हैं स्क्रीन पे स्कॉटलैंड की खिलाड़ी हरफन मौला खिलाड़ी कैथरीन ब्राइस। तो ये रहे ICC women's player of the month और वुमेन्स प्लेयर और men's player of the month. Men's में मुशफिकुर रहीम और वुमेन्स में कैथरीन ब्राइस, दोनों याद रखनी है, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। और आईसीसी के चेयरमैन हैं मिस्टर ग्रेग बार्कले जो न्यूजीलैंड से हैं। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने एक साइंस रिपोर्ट पब्लिश करी है, वैज्ञानिक रिपोर्ट, जिसका नाम है the race against time for smarter development? इसको पब्लिश करा है अभी अभी यूनेस्को ने। यूनेस्को जिसका हेडक्वार्टर पेरिस में है। भारत का कौन सा राज्य है जो एक वैदिक शिक्षा संस्कार बोर्ड बनाएगा जिससे हम हमारी जो प्राचीन सभ्यता संस्कृति लोगों को सिखा सकें, वैदिक एजुकेशन? तो ये डिसीजन लिया है राजस्थान की सरकार ने, तो आंसर है राजस्थान। डगमारा जल विद्युत परियोजना ये कोसी नदी पे बन रही है। डगमारा जल विद्युत परियोजना हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, तो बिहार के कौन से डिस्ट्रिक्ट में बन रही है? ये बिहार के सुपौल डिस्ट्रिक्ट में बन रही है, सुपौल। और इसकी क्षमता होगी 130.1 मेगावाट, 130.1 मेगावाट। प्रधानमंत्री मोदी ने वीवा टेक में अपना उद्बोधन दिया। तो वीवा टेक कौन सी बार हुआ? वीवा टेक हर साल पेरिस में होता है, ठीक है, 2016 से लगातार हो रहा है। इस बार ये पांचवी बार हुआ था वीवा टेक, तो आंसर है वीवा टेक का जो संस्करण था इस बार ये था पांचवा। वीवा टेक बहुत इंपॉर्टेंट डिजिटल कॉन्फ्रेंस होती है हर साल पेरिस में। 2032 के ओलंपिक खेल कहां पे होंगे? 2032 के ओलंपिक होंगे ब्रिस्बेन में, जो ऑस्ट्रेलिया का शहर है, और इससे पहले 2028 में होंगे लॉस एंजलिस अमेरिका, और 2024 में होंगे पेरिस फ्रांस में। नीरज चोपड़ा, इन्होंने पुर्तगाल की राजधानी लिस्बन में हुए city of Lisbon athletic meet में गोल्ड मेडल जीता। तो ये कौन सा खेल खेलते हैं? आसान सवाल है, नीरज चोपड़ा को कौन नहीं जानता। ये जेवलिन थ्रो फेंकते हैं, तो आंसर है जेवलिन, मतलब भाला फेंकते हैं। ये भाला फेंकना होता है ना, भाला फेंकते हैं, जेवलिन थ्रो। भारत की सरकार ने अभी अभी कौन सी परियोजना शुरू करी है, प्रोग्राम शुरू करा है या कार्यक्रम शुरू करा है, जिससे जो क्रिटिकल रॉ मटेरियल है, कच्चा माल, महत्वपूर्ण कच्चा माल जैसे जियोलाइट, मतलब ऑक्सीजन की कमी नहीं होनी चाहिए, ऑक्सीजन के प्लांट लगेंगे, छोटे ऑक्सीजन संयंत्रों की स्थापना होगी, कंप्रेसर ऑक्सीजन के लगेंगे, ये सब। इस प्रोजेक्ट का नाम क्या है? इसका नाम है project O two for India. Project O two for India. कौन सी सोशल मीडिया कंपनी है जिसने अभी अभी एक लॉन्च करा है इनिशिएटिव, एक पहल शुरू करी है जिसका नाम है report it don't share it. Report it don't share it को बच्चों का जो उत्पीड़न होता है या ऑनलाइन चाइल्ड अब्यूज, उसको रोकने के लिए, ऑनलाइन बाल शोषण को रोकने के लिए शुरू करा है फेसबुक ने। तो आंसर है फेसबुक। भारत की सरकार कृषि मंत्रालय कर्नाटक में तीन उत्कृष्टता केंद्र लगाएगा, सेंटर ऑफ एक्सीलेंस। किन चीजों के लिए लगाएगा, किन फलों के लिए? आम, अनार, वेजिटेबल, मैंगो, पोमग्रेनेट, किसके लिए? तो ये है ऑल ऑफ द अबव। आप यहाँ पे लिखा हुआ देख सकते हैं स्लाइड पे, आम के लिए बनेगा कोलार में, पोमग्रेनेट यानी अनार के लिए बनेगा बागलकोट में, और सब्जियों के लिए बनेगा धारवाड़ में, धारवाड़ में।
आगे बढ़ते हैं। Telecom regulatory authority of India यानी भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण, जिसके चेयरमैन है पीडी वाघेला, इन्होंने कौन सा पोर्टल लॉन्च कराया अभी अभी, जिससे जो लोग हैं अपना सब्सक्रिप्शन अपने हिसाब से एडिट कर सकते हैं, यानी अपना मनपसंद चैनल, अपना सब्सक्रिप्शन उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसको स्टॉप कर सकते हैं, सारा कंट्रोल उनके पास रहेगा। इस पोर्टल का नाम है TV channel selector web portal, यानी ऑप्शन डी, ऑप्शन डी। दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा कौन से देश में खोजा गया अभी अभी? तो ये बोट्सवाना में खोजा गया है, बोट्सवाना। और ये जो हीरा है 1908 कैरेट, एक हज़ार अट्ठानवे, एक हज़ार अट्ठानवे कैरेट का हीरा है ये, तीसरा सबसे बड़ा। तो ये देश है बोट्सवाना, इसकी राजधानी है गाबोरोन, G A B O R O N E. अभी तक दुनिया के इतिहास में सबसे बड़ा जो हीरा था वो था 3106 कैरेट का कलिनन, जो अफ्रीका में खोजा गया था 1905 में, और दूसरा था 2015 में खोजा गया था बोट्सवाना में ही, उस हीरे का नाम था लसेडी ला रोना, वो था 1109 कैरेट, और ये वाला है 1098 कैरेट। अभी अभी भारत का जो मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट यानी हमारा जो बंदरगाह मंत्रालय है, ministry of port shipping and waterway, जहाज रानी, जलमार्ग और बंदरगाह मंत्रालय, ठीक है, जिसके मंत्री हैं मनसुख मांडविया, इन्होंने कौन से जगह पर नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स यानी राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर के विकास के लिए हस्ताक्षर करें संस्कृति मंत्रालय के साथ यानी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के साथ मिलकर काम करेंगे। तो नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स कहाँ बन रहा है? लोथल में बन रहा है, लोथल गुजरात में, लोथल जो है वो गुजरात में है, लोथल में बन रहा है। भारत का कौन सा आईआईटी है जिसने एक मशीन बनाई है जीवन वायु, जो कि एक वेंटिलेटर की तरह काम करेगी? तो जीवन वायु को डेवलप कराया आईआईटी रोपड़ ने, आईआईटी रोपड़। कौन से राज्य की सरकार ने रेव अप नाम का प्रोग्राम शुरू करा है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कृत्रिम बुद्धिमत्ता पर आधारित जो उद्योग है उनकी मदद करेगा? रेव अप को शुरू कराया तेलंगाना की सरकार ने, तेलंगाना की सरकार ने। पोलैंड ओपन यानी बात हो रही है यहाँ पे पहलवानी की, पोलैंड ओपन में गोल्ड मेडल किसने जीता? पोलैंड ओपन में गोल्ड मेडल जीता है विनेश फोगाट ने। पोलैंड की राजधानी वार्सो में हुआ था ये, तो आंसर है विनेश फोगाट। और ये तिरपन किलोग्राम महिला वर्ग में यानी 53 किलोग्राम वुमेन कैटेगरी में कंपीट करती है, ये भी याद रखिए। खेल मंत्रालय ने कौन सा अभी अभी एक प्रणाली शुरू करी है, या आप कह सकते हैं कि एक पोर्टल टाइप बनाया है, एक पहल करी है, जिससे अगर कोई खिलाड़ी उसको चोट लग जाए तो उसको वर्ल्ड क्लास यानी विश्व स्तरीय उपचार प्रदान किया जा सकेगा, उसको पुनर्वास किया जा सकेगा, उसको ट्रीटमेंट मिल सकेगी। इसका नाम है सी ए I am S, और सी I am S की फुल फॉर्म आपकी स्क्रीन पर लिखी है, centralised athlete injury management system. खेल मंत्रालय, खेल मंत्री हैं किरण रिजिजू। जो डेल्टा वेरिएंट है भारत का, भारत के दो वेरिएंट थे कोविड के, डेल्टा और कापा। तो डेल्टा वाला जो है उसने अपना आकार बदल लिया है, म्यूटेशन हो गया उसमें, तो अब डेल्टा प्लस हो गया है ये। तो डेल्टा प्लस को क्या नाम दिया गया है? डेल्टा प्लस का नाम है A Y one variant, A Y dot one variant, option A.
जो हमारी आर्थिक मामलों की कैबिनेट कमेटी है, यानी cabinet committee on economic affair, deep ocean mission के लिए कितनी राशि को मंजूरी दी है? डीप ओशन मिशन में भारत खर्च करेगा चार हज़ार सतहत्तर करोड़ और ये पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय यानी मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस इसे लीड करेगा। माइक्रोसॉफ्ट का नया चेयरमैन कौन बना है? पहले सीईओ थे ये, अब चेयरमैन बन गए, इनका नाम है सत्य नडेला। सत्य नडेला। योगा दिवस मनाया गया इक्कीस जून को, इसका थीम क्या था? इसका थीम था yoga for well being, yoga for well being. Aspergillosis का केस आया है। एस्परजिलोसिस को क्या बोलते हैं? एस्परजिलोसिस को बोलते हैं ग्रीन फंगस, ग्रीन फंगस। और एक होती है व्हाइट फंगस जिसे बोलते हैं कैंडिडियासिस, और एक होती है ब्लैक फंगस जिसे बोलते हैं म्यूकोरमाइकोसिस। तो अलग अलग फंगस पाई गई हैं अलग अलग रंगों की। कौन से राज्य ने पिंक बूथ शुरू करें जहां पे महिलाएं जाके टीका लगवा सकती हैं? स्पेशल पिंक बूथ वुमेन को एनकरेज करने के लिए, जिससे वो वहां पे जाके टीका लगवा सकती हैं। तो ये उत्तर प्रदेश की सरकार ने शुरू करें। आयोडीन वैल्यू, जो वेजिटेबल ऑयल में आयोडीन वैल्यू होती है, आयोडीन की मात्रा, आयोडीन मूल्य की मात्रा, उसको नापने के लिए वनस्पति तेलों के अंदर कौन से उपकरण को बनाया गया है? C S I R C S I O के द्वारा। इसका नाम है PIVA, P I V A, precision iodine value analyser. आप यहाँ पे स्क्रीन पर लिखा हुआ देख सकते हैं। सी एस I R तो आप जानते हैं, council of scientific and industrial research, इसके अंतर्गत जो संगठन आता है वो है सी एस I O, जिसने करके दिखाया है सेंट्रल साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट ऑर्गेनाइजेशन। और सी एस I R के चेयरमैन है डॉक्टर शेखर मंदे, और जो मशीन बनाई है उसका नाम है precision iodine value analyser. Silver line project कौन से राज्य की परियोजना है? सिल्वर लाइन, इसमें हाई स्पीड रेलवे नेटवर्क बनेगा, ये केरला की है। इससे उत्तर केरला और दक्षिण केरला को जोड़ा जाएगा, यानी कासरगोड को तिरुवनंतपुरम से जोड़ा जाएगा। उत्तर केरला और दक्षिण केरला आप सिर्फ चार घंटे में ट्रैवल कर पाएंगे, जिसमें अभी बारह घंटे लगते हैं। आईसीआईसीआई बैंक ने कौन सी पहल शुरू करी है digital banking solution, digital banking समाधान प्रदान करने के लिए कॉर्पोरेट्स को, कंपनीज को? इसका नाम रखा है ICICI stack. ICICI stack. Chennai से कन्याकुमारी तक जो औद्योगिक गलियारा बन रहा है, चेन्नई कन्याकुमारी इंडस्ट्रियल कॉरिडोर, उसके लिए पैंतीस सौ करोड़ रुपए का यानी 484 मिलियन डॉलर का लोन कौन सा बैंक दे रहा है? ये बैंक है एशियन डेवलपमेंट बैंक, एशियाई विकास बैंक, जिसके प्रेसिडेंट हैं मसात्सुगु आसाकावा। वो भारतीय कौन है जिन्हें United Nations land for life award मिला है, क्योंकि इन्होंने पर्यावरण संरक्षण में काफी काम किया है? तो इनका नाम है श्याम सुंदर ज्यानी। श्याम सुंदर ज्यानी, इन्होंने राजस्थान में बहुत काम किया है, राजस्थान के मरुस्थलों में जो है पेड़ों को बचाने के लिए बहुत काम किया है। अर्जुन मुंडा जो हमारे जनजातीय मामलों के मंत्री हैं, ट्राइबल अफेयर, इन्होंने आदि प्रशिक्षण पोर्टल लॉन्च कराया कौन से ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर? आदि प्रशिक्षण पोर्टल ट्राइबल्स लोग जो लोग हैं उनको आईटी का इस्तेमाल करना सिखाएगा, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, सूचना प्रौद्योगिकी। तो ये इन्होंने यूएनडीपी के साथ मिलकर कराया, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम यानी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम, जिसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। कौन सा कंट्री है जिसने ऑर्गेनाइज करा आसियान डिफेंस मिनिस्टर्स, यानी आसियान कंट्री के जो रक्षा मंत्री हैं उनकी meeting, ASEAN defence ministers meeting plus ADMM plus, इसका आयोजन किया था ब्रुनई ने, और भारत की तरफ से राजनाथ सिंह गए थे ब्रुनई। ब्रुनई की राजधानी है बंदार सेरी बागवन, बंदार सेरी बागवन। अभी अभी अमेरिका के राष्ट्रपति जो बिडेन और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन मिले। कहां पे मिले? तो ये मिले थे जनेवा स्विट्जरलैंड में। जनेवा स्विट्जरलैंड, जहां पे डब्ल्यू एच ओ, डब्ल्यू टी ओ, काफी सारे संगठन हैं जिनका हेडक्वार्टर है। अभी अभी बाबुल सुप्रियो, उन्होंने desertification and land degradation atlas launch करी है भारत की, यानी मरुस्थलीकरण और भूमि क्षरण एटलस। तो ये किसके द्वारा प्रकाशित करी गई है? ये प्रकाशित की गई space application centre ISRO Ahmedabad के द्वारा। Option A. Global peace index में भारत की रैंक क्या रही? वैश्विक शांति सूचकांक, इसमें भारत की रैंक रही 135। और दुनिया का सबसे ज़्यादा, जो आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे, सबसे ज़्यादा शांति पसंद देश जो है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा शांति है वो है आइसलैंड, और सबसे कम शांति है अफगानिस्तान में। L I C card services limited, इन्होंने अभी अभी एक contactless prepaid gift card launch करा है शगुन। ये किसके साथ मिलकर करा है, कौन से बैंक के साथ? तो ये एल आई सी ने करा है आई डी बी आई बैंक के साथ मिलकर शगुन। इसमें पाँच सौ रुपये से लेके दस हज़ार रुपये तक शगुन गिफ्ट कार्ड में आप लोड करवा सकते हैं और फिर आप वो किसी को भी भेज सकते हैं गिफ्ट कार्ड। आरबीआई ने, आरबीआई ने इनमें से कौन सी कंपनी को कहा है कि आप एक लघु वित्त बैंक खोल सकते हैं? लघु वित्त बैंक, तो उसके बाद आप पीएमसी बैंक का अधिग्रहण कर सकते हैं, लेकिन पहले आपको लघु वित्त बैंक यानी स्मॉल फाइनेंस बैंक खोलना पड़ेगा। तो ये कहा है सेंट्रम फाइनेंशियल सर्विसेज को, सीएफएसएल। तो सीएफएसएल याद रखिए, ये पीएमसी बैंक का अधिग्रहण कर लेगी, लेकिन पहले ये आ, एक स्मॉल फाइनेंस बैंक खोलेगी भारत पे कंपनी के साथ मिलकर, भारत पे कंपनी के साथ मिलकर। उसके बाद लाल रैम सियामी, ये पहली महिला खिलाड़ी है मिजोरम की जो टोक्यो ओलंपिक में जाएंगी। ये कौन सा खेल खेलती हैं? लाल रैम सियामी हॉकी की खिलाड़ी है, तो आंसर है हॉकी। और मणिपुर की भी एक खिलाड़ी हैं सुशीला चानू, वो भी इंडियन टीम में हॉकी खेलेंगी, सुशीला चानू। यूनाइटेड नेशंस संयुक्त राष्ट्र ने संयुक्त राष्ट्र ग्लोबल कॉम्पैक्ट, इन्होंने किस भारतीय को जो 10 सतत विकास लक्ष्य हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, उनको अचीव करने में मदद करने के लिए 10 अग्रणी लोगों में जगह दी है, इनका काम रिकॉग्नाइज करा है। ये एक कंपनी है रिन्यू पावर, उसके मैनेजिंग डायरेक्टर चेयरमैन है, इनका नाम है Sumant Sinha. Sumant Sinha. IMD world competitiveness index, विश्व प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक में भारत का रैंक क्या रहा? इंडिया का रैंक रहा 43। और इस इंडेक्स को दिया है इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट ने, यानी आईएमडी ने। चौंसठ देशों की रैंकिंग आई है, नंबर वन है इसमें स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड जो है वो नंबर वन रहा, स्वीडन नंबर दो पे रहा। भारत का रैंक जो है वो है तिरालीस, फोर्टी थ्री। इंडसइंड बैंक ने कौन सा प्लेटफॉर्म लॉन्च करा है जिससे जो इनके कस्टमर हैं या तो वो लोन ले सकें या क्रेडिट कार्ड ले सकें डिजिटल तरीके से, पूरी तरह से कागज रहित, पेपरलेस। इसका नाम है Indus easy credit. Indus easy credit. Punjab की सरकार ने कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च करा है जिससे सारे जो खेल विभाग से एसोसिएटेड लोग हैं एक मंच पे आ जाएं, सभी खिलाड़ी, सभी खेल विभाग में काम करने वाले लोग। इसका नाम है खेड़ो पंजाब।
कौन से राज्य ने ई पाठशाला और ई मूल्यांकन सुविधा शुरू करी है? ई पाठशाला में आपको क्लासेस मिलेंगी और ई मूल्यांकन में आप असेसमेंट टेस्ट दे सकते हैं। ये शुरू करी है ओडिशा की सरकार ने। तो आंसर है ओडिशा। भारत की सरकार ने वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का जो हमारा परमानेंट मिशन है, यानी विश्व व्यापार संगठन में स्थायी मिशन, उसमें तीन साल के लिए काउंसलर किसे नियुक्त किया है? काउंसलर नियुक्त कराया आशीष चंदौरकर को। Ashish Chandorkar. One plus company के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? स्मार्टफोन कंपनी वन प्लस, इसके एम्बेसडर बने हैं Jasprit Bumrah. Jasprit Bumrah. Yoga certification board of India ने कौन से संगठन को यह ताकत दी है कि वो सर्टिफिकेट जारी कर सके? यानी ये संगठन पर्सनल सर्टिफिकेशन बॉडी के रूप में नियुक्त किया गया है। ये है Indian council for cultural relation, Indian council for cultural relations. कौन सा मंत्रालय है जिसने एक अभियान चलाया है जिसका नाम है जान है तो जहान है, जिससे कोविड के बारे में जागरूकता फैलाई जा सके? जान है तो जहान है, इसको वैक्सीन हेजिटेंसी को कम करने के लिए शुरू करा है अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय ने, जो हुनर हाट का आयोजन भी करता है। भारत ने लक्ष्य रखा है 26 मिलियन हेक्टेयर, यानी लगभग ढाई करोड़ हेक्टेयर जमीन को फिर से उसका पुनर्वास किया जाएगा, बहाल किया जाएगा। इसके लिए लक्ष्य क्या है, किस साल तक? तो ये साल है 2030। 2030। भारत ने लोन दिया है 10 करोड़ अमेरिकी dollar, 100 million line of credit Exim bank के थ्रू कौन से कंट्री को? ये लोन हमने सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट लगाने के लिए श्रीलंका को दिया है। तो आंसर है श्रीलंका। इब्राहिम रईसी, ये कौन से देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? ये ईरान के नए राष्ट्रपति बने हैं। ईरान के नए राष्ट्रपति बने हैं। अभी अभी सबसे कम उम्र की महिला कौन बनी जिन्होंने अपने पहले ही टेस्ट मैच में दो हाफ सेंचुरी बना दिए? तो याद रखिए इनका नाम है शेफाली वर्मा और ये सबसे कम उम्र की भारतीय खिलाड़ी हैं, 17 साल 150 दिन, जिन्होंने तीनों टेस्ट मैच, वनडे मैच और टी ट्वेंटी खेल लिए। तो ये पहली खिलाड़ी हैं भारत के इतिहास में सबसे कम उम्र जिन्होंने क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में मैच खेल लिए। मिल्खा सिंह की डेथ हो गई, जो धावक थे बहुत बड़े। इनकी आत्मकथा का नाम क्या था? इनकी आत्मकथा का नाम था the race of my life. और 1960 में जो रोम ओलंपिक्स में रेस हुई थी उसमें ये चौथे नंबर पे आए थे। अभी अभी कोविड का एक नया प्रकार लैम्डा कौन से देश में खोजा गया सबसे पहली बार? वैसे तो इंडिया में भी आ चुका है लैम्डा, लेकिन खोजा गया था पेरू में। पेरू की राजधानी लीमा है और मुद्रा है सोल। प्यूमा कंपनी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? जर्मनी की कंपनी प्यूमा मोटरस्पोर्ट ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है युवराज सिंह को, क्रिकेट खिलाड़ी हैं। वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ के द्वारा एक हाई लेवल एडवाइजरी ग्रुप बना है, तो कौन भारतीय इसका मेंबर बना है? यानी वर्ल्ड बैंक, विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने मिलकर एक उच्च स्तरीय सलाहकार समूह बनाया है। इसके मेंबर बने हैं मोंटेक सिंह आलूवालिया, जो डेप्यूटी चेयरमैन है प्लानिंग कमीशन के थे, कांग्रेस के समय में थे। स्विस बैंक्स में जो पैसा पड़ा है उसके मामले में भारत का रैंक क्या है? भारत का जो रैंक है वो है इसके अंदर पिछले साल से पैसा बढ़ा है, इक्यावनवा रैंक है हमारा, बीस हजार करोड़ रुपए ज्यादा है पिछले साल के मुकाबले। नंबर वन पे है ब्रिटेन।
जम्मू कश्मीर में पहली महिला फाइटर पायलट कौन है जो इंडियन एयरफोर्स में आई हैं? इनका नाम है माव्या सूदन। माव्या सूदन जो है ये बारहवीं महिला है जो फाइटर पायलट के तौर पर इंडियन एयरफोर्स में आई है, लेकिन कश्मीर से पहली है। ये किताब किसने लिखी है? द नटमैग्स कर्स। इसको लिखा है अमिताभ घोष ने। ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, नटमैग्स कर्स। भारत के कौन से राज्य ने दो योजनाएं शुरू करी हैं? मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना और मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना। इन दोनों योजनाओं का बेनिफिट पहले सिर्फ S C, S T, E B C को मिलता था, लेकिन अब सबके लिए है ही। इनमें आपको 10 लाख रुपए का लोन मिलेगा अगर आप बिजनेस शुरू करना चाहते हैं दोनों ही योजनाओं में। अगर आप युवा हैं तो भी और महिला हैं तो भी। उद्यमी बनाने के लिए, आपको एंटरप्रेन्योर बनाने के लिए 10 लाख रुपए का लोन मिलेगा, जिसमें से आपको 5 लाख चुकाना है सिर्फ, यानी 5 लाख सरकार की तरफ से माफ पहले ही, और जो बचा हुआ 5 लाख है उस पर भी आपको ब्याज नहीं देना, और ये आपको 7 साल में वापस चुकाना है। अशोक कुमार हमारे राजदूत बने हैं कौन से कंट्री में? अशोक कुमार हमारे राजदूत बने हैं अभी अभी जाम्बिया में। जाम्बिया, गैम्बिया नहीं, जैम्बिया, याद रखिए। जाम्बिया की राजधानी है लुसाका। घर घर राशन प्रोग्राम कौन से बैंक ने शुरू करा है? ये आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने शुरू करा है। इसमें बैंक के जो कस्टमर हैं, जो गरीब कस्टमर हैं, 50,000 कस्टमर, उनके घर पे किट भेजी जाएगी, राशन किट, जिसमें चावल, दाल, बिस्किट, चाय, शुगर, सॉल्ट वगैरह ये सब चीज़ें होंगी। सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट में इंडिया की रैंक क्या रही? आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। नंबर 1 देश इसमें रहा फिनलैंड, इंडिया की रैंक रही 120, 120। फ्रेंच ग्रां प्री का खिताब किसने जीता? फ्रेंच ग्रां प्री ये जीता मैक्स वर्स्टापन ने। रेड बुल टीम के ड्राइवर हैं, इन्होंने जीता French Grand Prix. Take over panel जो सेबी ने बनाया है, बाजार नियामक सेबी यानी भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड, उसके चेयरमैन कौन होंगे? उसके चेयरमैन बनाए गए हैं अभी अभी एन के सोधी। एन के सोधी ये कर्नाटका और केरला हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस रह चुके हैं। और हमारा आखिरी सवाल, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय यानी ministry of social justice and empowerment कितने दिव्यांगता खेल केंद्र भारत में बनाएगी, कितने स्थापित करेगी दिव्यांगता खेल केंद्र? तो इनकी संख्या होगी 5। इसके मंत्री हैं हमारे थावरचंद गहलोत। तो ये था हमारा थर्ड पार्ट बाइलिंगुअल 300 बेस्ट एमसीक्यूज जून महीने के। मिलते हैं बहुत जल्दी पार्ट 4 में। Thank you for watching study iq.